आज हम बनाएंगे बहुत ही आसानी से बन जाने वाली और बहुत ही मज़ेदार भट्यारा स्टाइल मटन दंबियानी दंबियानि बनाने के लिए मैंने 600 ग्राम मटन लिया है मैंने में बोन मिख सकते हैं अब यहां पर हम थोड़े से गरम मसाले अट करेंगे, तो वन टी स्पून भरके मैंने या पर सिया जीरा लिया है, छे मैंने लॉंग ली है, दो सिनमेन स्टिक और दो मैंने स्टार फूल लिये हैं, अब मैं यहाँ पर एक टी स्पून मीट टेंडराइजर अगर आपके पास है तो एट करें वरना इसकी जगे पर आप एक टेबल स्पून भरके कच्छे पपईये का पेस्ट भी आट कर सकते हैं अब मैंने अट किया है हाफ कप दही दही ध्यान रखे बिल्कुल भी खटी नहीं होनी चाहिए वना ब्रियानी बहुत जादा खटी हो जाएगी दो टेबल स्पून भरके यहाँ पर हम अदर कलसन का पेस्ट आट करेंगे एक टेबल स्पून भरके मैंने यहाँ पर हरी मिर्च आट किया बारीक चॉप करके आप यहाँ पर चाहे तो हरी मिर्च का पेस्ट भी आट कर सकते हैं अब यहाँ पर मैंने 1 अब आपके करीब आट किया है अगर आपके पास यह नहीं है तो आप दो प्याज लें मीडियम साइस की उसे अच्छीता से फ्राय कर लें गोल्डन ब्राउन होने तक वो आट कर लें अब यहाँ पर मैंने देखिए एक कप के करीब लिया हुआ है पुदीना एक कप के करीब लिया है मैंने धनिया पुदीना और धनिया की ओंडिटी सेम रखनी हो और मैंने एक मीडियम साइस का प्यास लियता उसे बारीक चॉप करके आट किया है अब हम यहाँ पर अट करेंगे पाउडर मसाले तो यहाँ पर मैंने एक टेबल स्पून भर के लिया हुआ है लाल मिर्च है तीखी लाल मिर्च है वन टीजपून गरम मसाला अट किया है वन टेबल स्पून भर के यहाँ पर मैंने लिया है धनिया पाउडर और हाफ टीजपू आपको कोई और मसाला अट करने की जरुरत नहीं है यहां पर, अब यहां पर मैंने नमक आट किया है, 1 टी स्पून भर के आप नमक अपने टेस्ट के हिसाब से आट करें, आट से दस यहां पर हम आट कर देंगे सैफरन के स्ट्रैंड अगर आपके पास तो अट करें वरना स्क अब इन सारी चीजों का अच्छी तरीके से mix करलेंगे। अब यहां पर देखिये यह मारी डिया है अब अब आहें पर adding यहां पर भाद करेंगे पानी यहां पर यहां पर मैंने एक रीम्णडी कर्ना नियां। पर अगर गर्मी है, आप इसे फ्रिज में ही रखे, वर्ना इसमें से समल आने रगेगी तो जब तक ही इस ने देख लेते हैं, यहां पर मैंने दो कप चावल लिया है और उसे अचिछी तरव से धो लिया है, भास्मती राइस का यूचे किया है अब हम इसे सोक करने वाले हैं तो इसे हम इतना पानी डालेंगे कि चावल से एक देड़ी चुप पर पानी होना चाहिए अब इन चावलों को मैं आदे गंटे तक सोक करने वाली हूँ तो चावलों को बॉयल करने के लिए यहाँ पर मैंने पानी ले लिया है तो याहांपर मैने लिया एक टेस्फद्त, चार लॉंग ली है, दो मैने यहाँ पे स्टार फूल लिया है, नो यहांपर सिन forsk्ण स्टिक, फिर मैने लिया है एक मैने पे सिया जीरा लिया है, थोड़ा सम यहां पर एट कर देंगे हरा धनिया और पुदीना अब हम यहां पर एट करेंगे half teaspoon इलाइची पाउडर अगर आपके पास नहीं है तो आप दो इलाइची हरी वाली डाल दें यहां पर मैं नमक आट कर रही हूँ नमक आपने इतना डालना है कि जब आप पानी टेस्ट करें तो हलका खारा टेस्ट आना चाहिए पानी का अब हम यहां पर आट करेंगे एक टेबल स्पून भर के ओईल आप ओईल की चागे पर घी भी आट कर सकते हैं अब हम इसे ढग देंगे और हाई हीट पेस पे बॉइल आने देंगे एकदम अच्छा बॉइल आने देना है तो यह देखिए यहां पर काफी अच्छा बॉइल आने लगा है जब इतना बॉइल आने लगे उसके बाद ही हमें इसमें चावल आट करना है तो जो बासमती चा तो फिर चावल तूट जाएंगे क्योंकि ये सोक किये हैं अब हम इसे हाई हीट पे बॉइल आने देंगे तो यह देखिए यहां पर चावल में काफी अच्छा बॉइल आ गया है यहां पे हम हैदराबादी दम बिर्यानी बना रहे हैं तो इसमें हम चावलों को से 50-60% ही तो मैं आपको ब ancestors को कितना बॉइल नए यह देखिए बहुत जादा सूमयाने का वेट नहीं करना है जब एक … बार बॉइल आना ऴेजर हिना पुल हम हना बॉजर से निकाल लेए हैं अब इन चावलों को स्ट्रेनर से निकाल लेगे इस बी तिना हु मुस्टव मानिस्ट् इसके उपर हम ऐसी लेयर लगा देंगे पूरी तरफ अच्छी तरह से इसे स्प्रेड कर देना है में चावलो को तो यहां पर मैंने सारे चावलो की लेयर लगा दी है अब जी चावल के जो पानी था जो बॉइल के हो पानी था वो हम यहां पर हाफ कप डालेंगे बहुत कोई फर्क नहीं आएगा अब हमें इसे दम पे कुक करना उसके लिए सबसे पहले हम इस अच्छी तरह से कवर करेंगे तो मैं यहां पर कपड़े का यूज कर रही हूं कपड़े से मैं इस अगर आप कपड़े का यूज नहीं करना चाहते तो अब बरतन के साइड में आटा जब तक हमें इसे 10 मिनट तक पहले पकने देंगे जब इसमें से हलका-हलका सह सटीम आने लग palavra दो फिर उसके बाद आफिसकी लेक्षाषोब लो कर देंगे और लो करने के बाद हम इसे 20-25 मिनट तक पकने देंगे अब यहाँ पर बिर्यानी को मैंने हाई हीट पे 10 मिनट तक पका लिया है अब यहाँ पर मैंने फ्लेम देखिए एकदम लो कर दिया है दम की हीट पर कर दिया है अब हम इसे 20-25 मिनट तक अराम से पकने या जब तक हमारी बिर्यानी कम्प्लिटली कुक नहीं हो जाती तब तक हम इसे दम पे ही पकाएंगे अब यहां पर बिर्यानी को मैंने 25 मिनट तक दम के हीट पर पका लिया उसके बाद में भी मैंने से ओपन नहीं किया गैस बंद कर दी पर उसी तवे पर मैंने बिर्यानी को चावलों को कुक किया था और चावलों में लेंध भी बहुत अच्छी आई है अब इस तरह से खड़ा चमच डालके हम चेक करेंगे और अगर मसाले में आपको चमच पे पानी लगावा दिखता है तो इट मीन्स कि हमारा मसाला नहीं पका है और अगर आपको इस तरह से ओईल चावल बासमती राइस यूज किया है तो यह बहुत नाजुक होते हैं और अभी बिर्यानी बहुत गर्म है तो यह आसानी से तूट जाएंगे और यहां पर हमारी बिर्यानी का मसाला है अब हम क्या करेंगे इसे थोड़ी देर के लिए ढखके 10-15 मिनिट के लिए छोड़ तो इससे हमारी चावल भी थोड़े सेटल हो जाएंगे उसके बाद में हम इसे सर्फ करेंगे अब यहां पर हमारी गर्मा गरम भट्यारा स्टाइल चटपटी मज़ेदार दम बिर्यानी बनके रेडी है आप इस रेसिपी को ज़रूर ट्राए करना उमीद करते हूं आपको